आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमारे पास दिया हुआ है कि which of the following can disperse benzene in water. मतलब ये जो चार ऑप्शंस दिए हुए हैं उनमें से हमसे पूछा गया है कि इनमें से कौन सा कंपाउंड जो है वो benzene को water में रिलीज़ कर देगा, ठीक है। तो benzene को water में अगर हमको रिलीज़ कराना है तो हमको वहाँ पे किस तरह के सब्सटेंस यूज़ करने पड़ेंगे, तो सिर्फ सर्फेक्टेंट्स जो होते हैं वही ये काम कर सकते हैं। और सर्फेक्टेंट्स का मतलब जो होता है वो क्या होता है, वो होता है सरफेस एक्टिव एजेंट। मतलब कि सरफेस पे जो एक्टिव होते हैं एजेंट उनको हम सरफे सर्फेक्टेंट्स बोलते हैं, ठीक है। या फिर इनको वेटिंग एजेंट भी बोलते हैं, ठीक है। वेटिंग मतलब कि भिगाने वाले जो सब्सटेंस होते हैं उनको हम वेटिंग एजेंट्स भी बोलते हैं, ठीक है। इन्हीं को, यही वैसे सब्सटेंस होते हैं जो कि benzene को water में डिस्पर्स कर सकते हैं, ठीक है। तो हम जानते हैं कि सर्फेक्टेंट्स में जो है वो एक पोलर पार्ट होता है और एक नॉन पोलर पार्ट होता है। नॉन पोलर पार्ट, तो पोलर पार्ट जो होता है वो क्या होता है, वो हाइड्रोफिलिक होता है। हाइड्रोफिलिक मतलब water के साथ में वो अट्रैक्ट होता है, और जो नॉन पोलर पार्ट होता है वो water के साथ में अट्रैक्ट नहीं होता, मतलब वो water से दूर भागना चाहेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमको, हमारे पास इनमें से कौन सा सब्सटेंस जो है उसमें पोलर और नॉन पोलर दोनों पार्ट है, और वो मतलब water में जा करके वो पोलर पार्ट के साथ में कंबाइन हो जाएगा और उसका जो नॉन पोलर पार्ट है वो नॉन पोलर के साथ में कंबाइन हो जाएगा। तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारे पास फोर्थ ऑप्शन दिया हुआ है ये क्या है, फोर्थ ऑप्शन जो है वो एक सोडियम साल्ट है of long chain sodium salt है कार्बोक्सिलिक एसिड का। तो यहाँ मैं लिखता हूँ कि फोर्थ ऑप्शन में हमारे पास लॉन्ग चेन कार्बोक्सिलिक एसिड है विथ Na plus, मतलब कि सोडियम साल्ट के साथ, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि कार्बोक्सिलिक एसिड का जो ये वाला पार्ट है हमारे पास C double bond O O minus वाला जो पार्ट है, ये हमारे पास एक पोलर, पोलर हेड है। पोलर हेड है तो ये क्या, ये water के साथ में सॉल्यूबल होगा, ठीक है, मतलब ये water के साथ में आसानी से घुल सकता है, ठीक है। लेकिन जो हमारे पास ये ग्रुप देख सकते हैं हम C S three C S two whole nine, मतलब यहाँ पे हमारे पास जो ये जो लॉन्ग चेन हमारे पास दिया हुआ है, ये चेन क्या है, ये एक नॉन पोलर पार्ट है, ठीक है। और ये जो नॉन पोलर पार्ट है ये क्या करता है, तो ये जो नॉन पोलर पार्ट है ये benzene के साथ में सॉल्यूबल हो जाता है, क्योंकि हम जानते हैं कि benzene जो है वो क्या है, एक नॉन पोलर सॉल्वेंट है। तो नॉन पोलर लाइक हम जानते हैं कि लाइक जो होता है, लाइक डिजॉल्व्स लाइक वाला तो आपने सभी ने फॉर बात सुनी होगी कि एक तरह के कंपाउंड जो है वो अपने तरफ के कंपाउंड को अपने में डिसॉल्व कर लेते हैं। तो सी डबल ओ माइनस जो है वो पोलर पोलर एंड है तो water जो है वो भी एक पोलर एंड है तो ये दोनों एक दूसरे के साथ सॉल्यूबल हो जाएँगे। उसी तरह जो ये लॉन्ग हाइड्रोकार्बन चेन है हमारे पास कार्बोक्सिलिक कार्बोक्सिलिक एसिड का तो उसमें ये जो हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है, ये भी नॉन पोलर है और benzene जो है वो भी नॉन पोलर है तो नॉन पोलर में ये नॉन पोलर निकल जाएगा। तो हम देख सकते हैं कि फोर्थ ऑप्शन जो है यही benzene को, benzene में जो है मतलब benzene को water से निकाल सकता है, ठीक है? तो फोर्थ ऑप्शन जो होगा वो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ठीक है? Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।